दोस्तों, मनुष्य का तो स्वभाव होता है कि वो अच्छी बातों से कहीं ज्यादा जल्दी बुरी बातों को सीखने में रुचि रखता है। हमारे पुराणों में शकुनी और रावण इसी तरह के उदाहरण हैं, जिन्होंने अपनी शक्ति और बुद्धि का प्रयोग विध्वंस करने के लिए किया, ना कि सृजन करने के लिए। लेकिन अब वो जमाने चले गए जब लड़ाइयां कुरुक्षेत्र में लड़ी जाती थी, बल्कि आज के डिजिटल युग में डेटा के आधार पर ही बड़े-बड़े देश और बड़ी-बड़ी संस्थाएं ध्वस्त हो जाती हैं। आज हम आपको एक ऐसे शातिर बच्चे से मिलवाने जा रहे हैं जिसको शैतानी की वजह से नासा जैसे अत्यंत सुरक्षित डिपार्टमेंट तक को परेशानी उठानी पड़ी थी और नासा को अपने सारे सिस्टम कुछ समय के लिए बंद भी करने पड़े थे। आज के इस वीडियो में हम लोग आपको एक डिजिटल दुनिया के ऐसे शातिर बच्चे के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने एक वक्त में इतिहास हिला दिया था। ये घटना उस समय की है जब अमेरिका में इंटरनेट की शुरुआत हुई थी। उस वक्त सभी लोगों के लिए इंटरनेट एक आश्चर्यजनक आविष्कार था जो सभी के लिए उपयोगी और मनोरंजक था। सभी अमेरिका वासी इंटरनेट से काफी प्रभावित थे और उसके प्रयोग को धीरे-धीरे सीख रहे थे। लेकिन ऐसा अक्सर देखने को मिलता है कि जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है तो बच्चे उसके प्रति सबसे ज्यादा उत्साहित हो जाते हैं। ठीक उसी तरह jonathan james भी एक पंद्रह साल का ऐसा बच्चा था जिसका दिमाग बहुत ही तेज चलता था। अमेरिकन स्कूल्स में इंटरनेट को बहुत जल्दी अडॉप्ट कर लिया गया था और बाकी सभी की तरह Jonathan भी स्कूल और घर में धीरे धीरे इंटरनेट की दुनिया को समझ रहा था। Jonathan को इंटरनेट की दुनिया इतनी भाने लगी कि वो अपनी पढ़ाई लिखाई से कहीं ज्यादा कंप्यूटर के अंदर ही खोया रहने लगा। अपने बच्चे को पढ़ाई से दूर जाते देख उसके माता पिता ने पहले तो उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन ना मानने पर Jonathan के माता पिता ने उससे उसका कंप्यूटर ही छीन लिया। लेकिन इस समय तक उसका जुनून इतना बढ़ गया था कि उसे कंप्यूटर के अलावा और कुछ समझ ही नहीं आ रहा था और इससे परेशान होकर Jonathan ने अपना घर तक छोड़ दिया। लाख कोशिशों के बाद भी जब कुछ ना हो सका तब अंत में हार कर उसके माता पिता को उसे कंप्यूटर देकर वापस घर लाना पड़ा। इस घटना ने कहीं ना कहीं Jonathan के माता पिता के जहन में एक अजीब सा डर पैदा कर दिया था। अब Jonathan को पता था कि उसके माता पिता भी उस पर कंप्यूटर से दूर रहने के लिए दबाव नहीं डाल सकते और इसी का फायदा उठाकर उसका जुनून लत में परिवर्तित हो गया। धीरे धीरे Jonathan प्रोग्रामिंग, कोडिंग और कमांड सीखने लगा और उसके बाद उसका दिमाग हैकिंग की ओर चला गया। बचपन से ही दिमाग से तेज होने की वजह से उसने कुछ ही दिनों में हैकिंग में मास्टरी कर ली और हर क्रिमिनल की तरह उसने भी अपना एक क्राइम नेम रखा, कॉमरेड। कॉमरेड नाम का इस्तेमाल करके Jonathan ने कई स्कूल और कंपनियों की साइट्स हैक की। धीरे धीरे उसे ये करने में मजा आने लगा और फिर एक वक्त ऐसा आया जब मजा शौक में बदल गया और शौक नशे में। उसकी हैकिंग की लालच इतनी बढ़ गई कि वो कुछ बहुत बड़ा करने की सोचने लगा और कुछ समय बाद उसने नासा जैसे सुरक्षित संगठन को अपना निशाना बनाया। ये समय था उन्नीस सौ निन्यानवे के आसपास का, जब जेम्स ने ये ठान लिया था कि उसे नासा के सिस्टम को हैक करना है। इसके लिए दिन रात एक करके उसने प्लानिंग भी शुरू कर दी, लेकिन उसे ज्यादा देर नहीं लगी एक ऐसा प्रोग्राम बनाने में जिससे नासा के सिस्टम को हैक किया जा सके। अब जेम्स सीधे ही अपने प्रोग्राम को नासा पर ट्राई करके रिस्क नहीं लेना चाहता था। इसके लिए उसने सबसे पहले अपने प्रोग्राम को डिपार्टमेंटल स्टोर और एक लोकल स्कूल पर यूज किया और जब उसे सफलता मिल गई तो उसका हौसला और बढ़ गया। अब उसे अपने ऊपर पूरा विश्वास हो गया था कि वो इसे नासा के सिस्टम को हैक करने के लिए यूज कर सकता है। और फिर एक दिन उसने अपने प्रोग्राम को नासा के सिक्योर सिस्टम में एंटर करा दिया, जो कि उसका सबसे बड़ा दुस्साहस था।
अब जेम्स नासा के सिस्टम की सारी फाइलें पढ़ सकता था, लेकिन अगर जेम्स केवल सिस्टम को हैक करने के बाद यहीं रुक जाता तो बात शायद इतनी आगे ना बढ़ती। लेकिन जेम्स का दुस्साहस तो देखिए कि उसने नासा का एक सॉफ्टवेयर भी चुराया और आप जानकर हैरान हो जाएँगे कि उस सॉफ्टवेयर की कीमत उस समय 1.7 मिलियन डॉलर्स थी। सिलसिला यही नहीं रुका। हैकिंग करते करते जेम्स के हाथ इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का ऐसा महत्वपूर्ण सोर्स कोड लग गया जिसकी हेल्प से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी कंट्रोल किया जा सकता था। जेम्स भले ही इंटरनेट की दुनिया में बहुत आगे बढ़ चुका था, लेकिन अभी भी वो पूरी तरह से कानूनी और गैर कानूनी कामों से परिचित नहीं था। अरे उसे तो ये भी पता नहीं था कि जो सोर्स कोड उसके हाथ लगा है उसका यूज़ करना गैर कानूनी है। उससे भी आश्चर्य की बात यह थी कि नासा को काफ़ी दिनों तक इसके बारे में खबर ही नहीं लगी कि उनके सिस्टम को किसी ने हैक कर लिया है। लेकिन कुछ समय बाद किसी एक्सपर्ट को जब अपने कंप्यूटर से किसी तरह की छेड़छाड़ होने की आशंका हुई, तब पूरे विभाग में हड़कंप मच गया और उसके बाद नासा को अपने सिस्टम एक दो नहीं, बल्कि पूरे इक्कीस दिनों तक के लिए बंद रखने पड़े, क्योंकि सिस्टम चालू रहते हैकर को पकड़ने में मुश्किल आ रही थी और डिपार्टमेंट की अन्य खुफिया जानकारियों के लीक होने के चांसेस भी थे। इक्कीस दिनों में साइबर टीम पूरी तरह से इस खोजबीन में लगी रही कि आखिर सिस्टम से क्या क्या महत्वपूर्ण चीज़ें चोरी हुई हैं और चोरी करने वाला कौन है। लेकिन इन सबके दौरान इन 21 दिनों में ही नासा को लगभग इकतालीस हज़ार डॉलर का नुकसान झेलना पड़ा। एक तरफ़ जहाँ नासा हैकर को खोज रही थी, वहीं दूसरी ओर जेम्स खुद एक के बाद एक कई गलतियाँ करता जा रहा था, क्योंकि वो इस बात से बेखबर था कि नासा को इस चीज़ की खबर लग चुकी है। शायद वो अपनी सफलता के नशे में इस बात को भूल गया था कि नासा जैसे संगठन में पूरी दुनिया के काबिल साइबर एक्सपर्ट बैठे हुए हैं, जिससे बेखबर जेम्स अपनी ही धुन में मस्त लगातार कई कंपनियों के सिस्टम को हैक करता जा रहा था। अगस्त 1999 से अक्टूबर 1999 तक दो तीन महीनों में जेम्स ने डिफेंस थ्रेट रिडक्शन एजेंसी के भी कंप्यूटर नेटवर्क को हैक किया। इस एजेंसी से उसने 10 से भी ज़्यादा मिलिट्री कंप्यूटर से कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट और वहाँ के एम्प्लॉय के यूज़र प्रोफ़ाइल तक चुरा ली। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि DTRA United States Department of Defence की एक ऐसी संस्था है जो अमेरिका के लिए जैविक, रासायनिक, परमाणु और विशेष हथियारों से जुड़े खतरे को कम करती है। दिन पर दिन बढ़ती हैकिंग की घटनाओं से सारे डिपार्टमेंट परेशान थे और सभी को ये लग रहा था कि ये किसी अकेले व्यक्ति के बस की बात नहीं, बल्कि इसके पीछे किसी शातिर ग्रुप का हाथ है। इसलिए हैकर का पता लगाने का काम बहुत तेज़ी से चल रहा था, लेकिन इन हैकर्स को खोजना सभी के लिए एक चुनौती बन गया था। इस खोजबीन के लिए अमेरिका की टॉप क्लास की खुफिया एजेंसी और डिफेंस टीम की मदद ली गई। हैकर्स को जल्द से जल्द ढूंढना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि जो नासा जैसे सुरक्षित संगठन के सिस्टम को हैक कर सकता है, वो आगे चलकर पता नहीं देश के लिए कितना बड़ा खतरा बन सकता था। हालाँकि वैसे तो काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद किसी को कुछ नहीं मिला, लेकिन वो कहते ना कि ढूँढने से तो भगवान भी मिल जाते हैं। ठीक उसी तरह निरंतर प्रयास से एक दिन जेम्स का हैकिंग प्रोग्राम भी खुफिया एजेंसियों के हाथ लग गया। खुफिया एजेंसियों ने चालाकी से पहले जेम्स के हैकिंग के तरीके को समझा और फिर उसी के तरीके से जेम्स के बारे में सारी जानकारी हासिल कर ली। खुफिया एजेंसियों की हैरानी का ठिकाना उस वक्त नहीं रहा जब उन्हें पता चला कि ये हैकिंग किसी ग्रुप का काम नहीं, बल्कि किसी के घर से ही सारा प्रोग्राम एक्टिवेट किया जा रहा है। फिर क्या था, गवर्नमेंट के ऑर्डर जेम्स को अरेस्ट करने के लिए पास हो गए और 26 जनवरी साल दो को कानूनन jonathan james को अरेस्ट कर लिया गया। वो अपनी सफ़ाई में कुछ कहता इससे पहले ही पुलिस ने उसे जेल पहुँचा दिया। कोर्ट में उसका मुकदमा भी चला और उसका जुर्म भी बाद में साबित हो गया। कोर्ट ने उसे सात महीनों की सजा सुनाई और उसे South Florida juvenile detention centre में रखा गया। साथ ही कोर्ट ने इस बात की भी सख्त हिदायत दी कि उसे कंप्यूटर और अन्य टेक्नोलॉजी से दूर रखा जाए। सजा सुनाते समय जेम्स नाबालिग था, इसलिए उसकी सजा की अवधि इतनी कम रखी गई। लेकिन जेम्स की कहानी ने दूसरा मोड़ तब लिया जब जेल में चेकअप के दौरान उसकी बॉडी में ड्रग्स पाया गया। उसके बाद उसे फिर से छह महीनों के लिए जेल भेज दिया गया। सोलह साल तक जेम्स अमेरिका का ऐसा पहला नागरिक था जिसे साइबर हैकिंग के मामले में दोषी पाया गया। कानूनी कार्रवाई के समय जेम्स ने उन सभी कंपनियों के स्वयं के द्वारा की गई हैकिंग से होने वाली परेशानियों के लिए माफ़ी भी मांगी थी। जेम्स को उसके किए की सजा मिल गई थी, लेकिन सजा काटने के बाद जब वो वापस अपनी नॉर्मल ज़िंदगी में लौटा तो उसकी ज़िंदगी नॉर्मल नहीं रह गई थी, क्योंकि हर कोई उसे अपराधी की ही नज़र से देख रहा था। इस घटना के कुछ सालों बाद हैकिंग का एक और मामला सामने आया और ये तरीका भी बिल्कुल वैसा ही था जैसा कि जेम्स ने अपनाया था। तरीका एक होने की वजह से खुफिया एजेंसियों की शक की सुई सबसे पहले जेम्स की तरफ़ गई और बिना सोचे समझे पुलिस ने जेम्स के घर में रेड मार दी। हालाँकि पुलिस को जेम्स के घर से कोई भी सबूत नहीं मिला, लेकिन इस कार्रवाई से जेम्स बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगा और वो धीरे धीरे डिप्रेशन का शिकार हो गया। जेम्स हर समय डरा डरा सा रहने लगा, क्योंकि उसे लगता था कि उसके पिछले अपराध की वजह से उसे फिर से जेल जाना पड़ेगा और जेल की यादें उसके लिए इतनी भयानक थीं कि वो दोबारा उन दिनों को याद करके भी काँप उठता था। डर के साय में वो इतना सहम गया कि वो खुद को संभाल नहीं पाया और रेड पड़ने के करीब दो हफ़्ते बाद ही जेम्स ने गोली मारकर आत्महत्या कर ली। जेम्स की मौत के एक साल बाद उसके पिता ने लगभग पाँच पन्नों का एक सुसाइड नोट कोर्ट और मीडिया के सामने पेश किया, जो मरने से पहले खुद जेम्स ने लिखा था। इसमें जेम्स ने कानून व्यवस्था पर अविश्वास दिखाते हुए लिखा था कि मेरा यह पत्र पब्लिक को कानून के प्रति एक संदेश देगा, लेकिन जो भी हो, मैं अब अपने ऊपर नियंत्रण नहीं रख पा रहा हूँ। मुझे लगता है कि इन परिस्थितियों से भी अब मैं कभी नहीं उबर पाऊँगा। इसे चाहे कोई हार माने या जीत, लेकिन जो अपराध मैंने नहीं किया, उसके लिए मुझे जेल जाना नामंजूर है और जेल में कैद होकर हारने से अच्छा मैं आज़ादी से अपनी मौत को गले लगा लूँ। तो दोस्तों, ये थी जेम्स की वो दुख भरी कहानी, जिसको शायद उसने किया तो अनजाने और बचपने में था, लेकिन उसकी सजा उसे अपनी ज़िंदगी देकर चुकानी पड़ी। हालाँकि इसके प्रति आपका क्या नज़रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।